नमस्कार, Education Plus Academy पर आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग LCM और HCF का Lucent guide से क्वेश्चन नंबर 53 से आगे के प्रश्नों को सॉल्व करें। अगर आपको हमारे द्वारा बताए गए कॉन्सेप्ट और कंटेंट अच्छा लगता हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इसे शेयर कीजिए। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर 53 को सॉल्व करते हैं। तीन घंटियाँ क्रमशः 12, 15 तथा 18 मिनट के अंतराल में बजती है। यदि वे प्रातः 9 बजे एक साथ बजी हो तो फिर से एक साथ कब बजेगी? देखिए तीन घंटी है, एक 12, एक 15 और एक 18 मिनट के अंतराल पर बजती है। यानी कि एक घंटे बजता है तो 12 मिनट पे, एक घंटे बजता है 15 मिनट पे और एक घंटे कितने मिनट पे बजती है? 18 मिनट पे। अब देखिए इसमें हम लोगों को अगली बार कब ये बजेगा, तो इन तीनों से जो डिवाइड हो जाएगा, जो संख्या डिवाइड हो जाएगा उसी समय अगली बार ये बजेगा। जैसे इसे डिवाइड होने के लिए जैसे 12 से भी कट जाना चाहिए, 15 से भी कट जाना चाहिए और 18 से भी कट जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, LCM निकालेंगे इसका। तो 2 से निकालेंगे 6 बार में, ये 15 का 15 ही रहेगा और 2 से इसे करेंगे तो 9 बार में। 3 से लगाइए, 3 दूनी 6, 3 पचे 15 और 3 तिहाई 9। अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, इसका LCM लसा हो जाएगा 2 गुने 3 गुने 2 गुने 5 गुने 3, तो 3 दूनी 6, 6 दूनी 12, 12 पचे 60, 60 तिहाई 180। मतलब अगली बार जब ये तीनों तीनों घंटी बजेगी तब 180 मिनट का समय लगेगा। तो 180 मिनट, और जब बजा था क्या, कितना बजे, 9 बजे, है ना, कितना बजे बजा था, 9 बजे। तो 180 मिनट है, तो 180 मिनट को हम लोग बदल देते हैं किसमें, घंटा में, तो 60 से भाग देंगे, यानी कि ये हो जाएगा कितना, 3 घंटा, है ना। कितने घंटे हो गए, 3 घंटे। तो यहाँ से देखिए पहली बार बजा था कितना बजे, 9 बजे, तो इस बार 3 घंटा और ऐड कर देंगे, है ना, तो ये बज जाएगा कितना, 12 बजे। अगली बार ये एक साथ बजेगा। क्वेश्चन नंबर 54, 54 नंबर क्वेश्चन, तीन ट्रैफिक की बत्तियां क्रमशः 10, 15 तथा 20 मिनट के पश्चात चमकती है। एक साथ वे प्रातः 6 बजे चमकती है, तो इसके पश्चात एक साथ वे कब चमकेंगी? तो क्वेश्चन नंबर 53 और क्वेश्चन नंबर 54 दोनों एक जैसा ही है, ठीक है। तो तीन ट्रैफिक की बत्ती है जो 10 मिनट, 15 मिनट और 20 मिनट के पश्चात बजती है। 10 मिनट, 15 मिनट और 20 मिनट के बाद चमकती है, ठीक है। तो एक साथ वे 6-10 बजे चमकती है, तो इसके पश्चात एक साथ वे कब चमकेगी? तो अगली बार एक साथ पूछेगा कि एक साथ वो कब चमकेगी या फिर अगली बार एक साथ कब घड़ी बज, घंटी बजेगी। तो ऐसे प्रश्नों के लिए हम लोग क्या करेंगे, उसका LCM निकालेंगे। कब चमकेगी तो इन तीनों से जो डिवाइड होगा, है ना, जो हमारी सबसे छोटी संख्या इन तीनों से डिवाइड होगा वही होगा। तो इसका हम लोग क्या करेंगे, LCM निकालेंगे। दो पचे दस, ये पंद्रह का पंद्रह रहेगा, दो दहाके क्या हो जाएगा बीस। पाँच से लगाएंगे तो पाँच इकाई पाँच, पाँच तिहाई पंद्रह और पाँच दूनी कितना दस। अब यहाँ से हम लोग देख रहे हैं कि इसका LCM कितना आ जाएगा, तो दो गुने पाँच गुने तीन गुने दो, पाँच दूनी दस, तिहाई तीस दूनी कितना हो गया साठ। इसका LCM कितना आ गया साठ। मतलब अगली बार वो बत्तियां कब चमकेगी, तो साठ मिनट पे चमकेगी, है ना। तो साठ मिनट का मतलब कितना हो गया, एक घंटा हो गया। अच्छा अब देखिए, पहली बार जब ये बजा था कब, पहली बार ये चमका था छः बज कर के दस मिनट पर, छः बज कर के दस मिनट पे, तो एक घंटा इसमें और ऐड कर देंगे, मतलब कि अगली बार बजेगा ये प्रातः सात बजकर दस मिनट पर, ठीक है। पचपन, तीन घंटे बारह पंद्रह और अठारह सेकंड के अंतराल पर बजती है। अगर वह आठ पैंतीस पर एक साथ बजती हो तो दूसरी बार कब एक साथ बजेगी? तो पंद्रह मिनट, बारह मिनट और अठारह सेकंड के अंतराल पे बजती है। आठ पैंतीस पर एक साथ बजा है तो अगली बार कब वो एक साथ बजेगा? तो सेम क्वेश्चन है तिरपन और चौवन के जैसा ही, तो इसे भी हम लोग सॉल्व करते हैं। बारह पंद्रह और अठारह, बारह पंद्रह और अठारह, इन तीनों का क्या निकालेंगे, LCM निकालेंगे। दो से ये छः बार में, ये पंद्रह रहेगा, दो से ये नौ बार में, तीन से लगाएंगे तो तीन दूनी कितना छः, और तीन पचे पंद्रह और तीन तिहाई नौ। अब किसी से डिवाइड नहीं होगा तो इसका LCM कितना आ जाएगा, दो गुने तीन गुने दो गुने पाँच गुने तीन, दो तिहाई छः, छः दूनी बारह, बारह पच्चीस साठ, साठ तिया कितना एक सौ अस्सी, यानी कि एक सौ अस्सी सेकेंड, एक सौ अस्सी सेकेंड पर अगली बार क्या होगा, ये बजेगा। ठीक है, तो जब 180 सेकंड पर अगली बार बजेगा, 180 सेकंड का मतलब कितना हो जाएगा, तीन मिनट, है ना। साठ से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, तीन मिनट। तो आठ पैंतीस पे बजा था, है ना, आठ पैंतीस पे बजा था और तीन मिनट इसमें और ऐड कर देंगे। ठीक है, तो ये हो जाएगा आठ बज कर के अड़तीस मिनट पर ये फिर से एक साथ बजेगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, 56 है, प्रातःकालीन सैर के समय तीन व्यक्ति एक साथ चलना प्रारंभ करते हैं। उनके कदमों की चलने की दूरी क्रमशः अस्सी सेंटीमीटर, पचासी सेंटीमीटर और नब्बे सेंटीमीटर। इनमें से प्रत्येक की न्यूनतम दूरी, इनमें से प्रत्येक कितनी न्यूनतम दूरी चले कि तीनों उस दूरी को पूर्ण कदमों में तय कर ले। देखिए तीनों को कदमों की चाल दिया गया है पचास, अस्सी सेंटीमीटर, पचासी सेंटीमीटर और नब्बे सेंटीमीटर। तो इनमें से प्रत्येक कितनी न्यूनतम दूरी चले कि तीनों उस दूरी को पूर्ण कदमों में तय कर ले। तो न्यूनतम दूरी अगर पूछेगा, न्यूनतम पूछेगा, कम से कम पूछेगा, तो हम लोग इसके लिए क्या करते हैं, LCM निकालते हैं। तो अस्सी, पचासी और नब्बे का क्या निकालेंगे, LCM. अस्सी, पचासी और नब्बे का LCM निकालेंगे। पाँच से सोलह पचे अस्सी, ये सत्रह हो जाएगा और पाँच से कितना हो जाएगा, अठारह। दो से लगा दीजिए, दो से ये आठ, दो से ये कितना हो जाएगा सत्रह और दो से कितना ये हो जाएगा नौ। तो यहाँ से हम लोगों का LCM इसका कितना आ जाएगा, पाँच गुने दो दस, पाँच गुने दो गुने आठ गुने आठ गुने सत्रह गुने नौ, तो पाँच दूनी दस, दस अठी अस्सी हो जाएगा और गुना में सत्रह नमा कितना एक सौ तिरपन, गुना कर लेंगे इसको जीरो, आठ तरीके चौबीस और आठ पचे चालीस और दो बयालीस, आठ इकाई आठ और चार बारह। ठीक है, ये आ गया सेंटीमीटर में। तो इस सेंटीमीटर को हम लोग बदल देंगे किसमें, मीटर में। तो इसको भाग देंगे कितना से, सौ से, one two two four zero को भाग दे देते हैं कितना से, सौ से। तो ये आ जाएगा एक सौ बाईस मीटर चालीस सेंटीमीटर। एक सौ बाईस मीटर कितना आ जाएगा, चालीस सेंटीमीटर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन।
श्रीमती भाटिया अपनी कक्षा के विद्यार्थियों में बराबर बराबर पचहत्तर पेंसिलें व साठ रबर बांटती है। उनकी कक्षा में अधिकतम कितने विद्यार्थी हैं? अधिकतम कहेगा या अधिक से अधिक कहेगा या महत्तम कहेगा, तो इसका हम लोग क्या निकालेंगे, HCF निकालेंगे। तो पचहत्तर और साठ का HCF निकालेंगे, पचहत्तर और साठ का HCF निकालेंगे तो कितना आएगा, देखिए पचहत्तर और साठ का HCF निकालेंगे तो साठ इकाई साठ हो जाएगा, यहाँ से पंद्रह और साठ आएगा यहाँ, पंद्रह चौके कितना साठ, मतलब कितने स्टूडेंट होंगे अधिकतम उसकी कक्षा में, तो फिफ्टीन स्टूडेंट होंगे। ठीक है। नंबर फिफ्टी एट, चॉकलेट के दो ब्रांड दस एवं बारह की पैकिंग उपलब्ध है, मतलब कि एक पैकेट में दस है और एक पैकेट में कितना है, बारह चॉकलेट। यदि मुझे दोनों ब्रांडों को एक समान संख्या में चॉकलेट लेनी हो, मतलब बराबर बराबर हम लोग चॉकलेट खरीदेंगे, हाँ दस का है, जैसे बीस खरीद रहे हैं तो इसका, तो उसका भी हम लोग कितना खरीदेंगे, बीस। तो प्रत्येक ब्रांड के कम से कम कितने पैक खरीदने चाहिए, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसका LCM निकालेंगे, दस और बारह का LCM निकालेंगे और जो हमारा आंसर आएगा उसी से को हम लोग डिवाइड कर देंगे। जैसे दस और बारह का क्या निकालेंगे, LCM, तो दो पचे दस होगा, दो छः के बारह होगा, दो गुने पाँच गुने कितना छः, तो दो पचे दस और दस छः का कितना हो गया साठ। मतलब टोटल कितने चॉकलेट खरीदने पड़ेंगे, तो साठ चॉकलेट। तो साठ चॉकलेट है, तो साठ चॉकलेट के लिए इसका कितना पैकेट, दस दस चॉकलेट वाला कितना पैकेट हम लोग खरीदेंगे, तो दस चॉकलेट वाला हम लोग कितना पैकेट खरीदेंगे, छः पैकेट, है ना, छः पैकेट खरीदेंगे दस चॉकलेट वाला। ठीक है, और बारह चॉकलेट वाला कितना, तो बारह वाला भी हम लोग साठ खरीदेंगे, तो बारह से भाग देंगे, तो बारह वाला कितना पैकेट हम लोग खरीदेंगे, छः पैकेट खरीदेंगे बारह चॉकलेट का। ये था क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट और लास्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन। दो टैंकरों में क्रमशः 960 लीटर 800 लीटर पेट्रोल आता, उस मापक की अधिकतम धारिता ज्ञात कीजिए जो प्रत्येक टैंकर के तेल को पूरा पूरा भर सके। तो अधिकतम धारिता है तो अधिकतम के लिए हम लोग क्या करेंगे, 960 और 800 का LCM निकाल देंगे। तो 800 से 960 LCM नहीं HCF निकालेंगे, एक बार में ये 800 आ जाएगा, 60 बचेगा, इधर से 800 आएगा, तो आठ छक अड़तालीस, नौ छक चौवन, यहाँ से कितना एक सौ साठ आएगा, एक सौ साठ आएगा। सोलह छक छियानवे, सोलह पच्चीस अस्सी, यानी पाँच बार में ये डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ से HCF कितना आ गया, एक सौ साठ, यानी अधिकतम धारिता वाला माप क्या होना चाहिए, अधिकतम धारिता कितनी होगी, तो एक सौ हो जाएगा साठ लीटर। तो ये चैप्टर समाप्त हो गया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे शेयर कीजिए। Thank you.